गुड इवनिंग बच्चों, आज हम लोग क्वेश्चन करेंगे एग्जाम्पल 3.8 जिसमें एक ये नेटवर्क दिया हुआ है और इसमें एक गैल्वेनोमीटर लगा है जिसका रेजिस्टेंस 15 ओम है और इसमें हमें करंट पता करनी है। तो देखिए मैं आपको समझा देता हूँ, ए बी सी डी एक नेटवर्क है, व्हीट स्टोन ब्रिज के तरह है। तो यहाँ 100 ओम का रेजिस्टेंस लगा है, यहाँ 60 का लगा है और यहाँ 10 वोल्ट की बैटरी देखिए हम यहाँ से लेके चल रहे हैं करंट I. अब ध्यान से समझिए करंट का डिस्ट्रीब्यूशन। करंट हम लेके चल रहे हैं आई, आई जब यहाँ पर आई, आई जब यहाँ पर आई तो दो भागों में बट गई, I one और आई टू, ठीक है। अब जब यहाँ पर देखिए करंट हमारी I one आ रही थी और इसमें मान लें कि करंट I ji flow हो रही है, मतलब चूंकि गैल्वेनोमीटर है करंट फ्लो हो रही आई जी। तो देखिए यहाँ पर आने वाली करंट I one और यहाँ से जाने वाली करंट, इस वाले में देखिए इसमें जंक्शन रूल लगाएंगे, आने वाली करंट I one और जाने वाली आई जी, तो थर्ड वाले में क्या होगी, आने वाली से जाने वाली को माइनस कर दीजिए, तो आने वाली I one आ रही और जाने वाली आई जी, तो क्या हो जाएगी I one minus I जी इस वाले में, ठीक है। अब इसकी बात करते हैं, यहाँ से आई टू आई, यहाँ से आई जी आ रही थी, दोनों ही आ रही हैं तो दोनों जुड़ जाएंगी, तो I two plus I जी। अब आंसर चेक करने के लिए देख लीजिए, जितनी करंट ये यहाँ से फ्लो कराया इसने आई, उतनी ही इसके अंदर आनी चाहिए। तो देखिए यहाँ से I one minus I जी और यहाँ से I two plus I जी, दोनों को ऐड कर दीजिए, तो क्या यहाँ पर करंट I बन रही है, तो देखिए I one minus I जी और प्लस, देखिए दोनों आ रही ना इस पॉइंट सी पर, तो दोनों को जोड़ दीजिए, I two plus I G, I G I G cut गया, क्या बचा I one plus I two, और I one plus I two ही तो आई है जो यहाँ डिस्ट्रीब्यूट हो गई थी, तो इसका मतलब हमारा लूप जो है करंट फ्लो सही करा रहा है। अब देखिए <clears throat> इस लूप में ए बी डी ए में, लूप ए बी डी ए में देखिए यहां से करंट कितनी फ्लो हो रही I one, resistance कितना हंड्रेड, यहां पर करंट कितनी है आई जी और रेजिस्टेंस है फिफ्टीन। तो देखो हम करंट की ही डायरेक्शन में चल रहे हैं, हमारा कोई करंट अपोज नहीं कर रहा है। पिछले क्वेश्चन मैंने बताया था अगर अपोज कर रहा है कोई करंट तो हम उसको माइनस कर देंगे। अब यहाँ आए देखिए ये अपोज कर रहा है हमारा, तो यहाँ क्या कर देंगे माइनस आई टू और सिक्सटी ओम इसका रेजिस्टेंस है, ठीक है। <clears throat> यहाँ पर क्या कोई सेल लगा है, तो आंसर है नहीं लगा, तो जब नहीं लगा तो उसका वोल्टेज जीरो कर देंगे। तो यहाँ देखिए क्या है, इसको <clears throat> थोड़ा सा चाहे तो सॉल्व कर लें या रहने दीजिए इसको, ठीक है, ऐसे ही बना रहने दीजिए, इक्वेशन वन ले लेते हैं इसको। हमें पता क्या करना है, इसमें करंट आई जी पता करनी है गैल्वेनोमीटर में। अब आ जाइए <clears throat> इसमें डी सी बी डी में लूप हम लेते हैं डी सी बी और डी में। देखिए यहाँ से चले, पाँच ओम का रेजिस्टेंस है और करंट कितनी है? I two plus I G ठीक है। जैसे ही यहाँ गए तो यहाँ अपोज कर रहा है, ठीक है। तो अपोज कर रहा है तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे? माइनस लगा देंगे, ठीक है। यहाँ पर हम लोग माइनस लगा देंगे। तो अब माइनस लगा देंगे जब, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस लगाने से ये हमारी I one minus I G और रेजिस्टेंस यहाँ पर कितना है बच्चों, टेन ओम, हमने लिखा नहीं है, टेन ओम का रेजिस्टेंस है, तो इंटू टेन, ठीक है। यहाँ से चले, ये हो गया। अब इसमें आना है तो ये तो हमारे लूप के ही अकॉर्डिंग चल रही है एंटी क्लॉकवाइज करंट इसमें, तो हमारा आई जी प्लस में ले लेंगे और रेजिस्टेंस कितना है, फिफ्टीन ओम है। अब इसमें भी कोई सेल नहीं लगा हुआ है तो यानी कि सेल का ई एम एफ जीरो। तो आप देखिए सॉल्व कर लें इसको थोड़ा सा। Five I two five I G minus ten I one plus ten I G plus fifteen I G. अभी और सॉल्व करने की ज़रूरत है। <clears throat> I one इधर ले लीजिए, माइनस टेन I one, ठीक है, और आई टू हमारा सिर्फ फाइव आई टू है, कोई बात नहीं। आई जी देखिए पंद्रह, फिफ्टीन और फाइव ट्वेंटी और टेन थर्टी, थर्टी आई जी। इस, इन क्वेश्चंस को बहुत ध्यान से करना पड़ता है, नहीं तो ये क्वेश्चन गलत हो जाते हैं। इक्वेशन नंबर टू, ठीक है। अब हम लोग लेते हैं इक्वेशन नंबर थर्ड। वो थर्ड कौन सी लेंगे, ये वाली लेंगे, ये वाली। तो कहाँ से शुरू करेंगे, ई ए, या यहीं शुरू कर लीजिए, ए डी सी ई और ए। लूप हम ले लें कौन सी, ए डी सी ई और ए, ठीक है। तो यहाँ शुरू करते हैं, सिक्सटी आई टू, यहाँ गए, यहाँ प्लस में five I two plus I G, यहाँ आए तो यहाँ कितनी करंट फ्लो हो रही है, अच्छा इसका कोई रेजिस्टेंस दिया नहीं है, इसमें कोई इंटरनल रेजिस्टेंस है नहीं, तो इज इक्वल टू आपका टेन वोल्ट हो जाएगा, चूंकि बैटरी का ईएमएफ दिया हुआ है। इसको सॉल्व कर लें, फाइव आई टू तो ये कितना हो जाएगा, sixty five I two plus five I G is equal to ten. चाहे तो फाइव से डिवाइड कर दे तो और आसान हो जाएगा, तो फाइव वन जब फिफ्टीन थर्टीन हो जाएगा, thirteen plus I G is equal to two. ये इक्वेशन नंबर थ्री हो गई हमारी। देखिए हमें आई जी निकालना है, तो किसी तरह से हम I one को खत्म कर दें तो आई जी में इक्वेशन हम लोगों की हो सकती है। सॉरी, यहाँ आई टू लिखना है, मैंने I three लिख दिया, ठीक है।
तो आप देखें इक्वेशन नंबर वन और टू में I one को ख़त्म करने की कोशिश करें तो I one यहाँ क्या है, हंड्रेड, I one यहाँ टेन है, तो इसको हम टेन से मल्टीप्लाई कर दें और दोनों को ऐड कर दें तो ये माइनस और प्लस ख़त्म हो जाएगा। तो देखिए क्या लिखेंगे, multiply equation two by one and adding, sorry multiply equation two by ten, है ना, and adding in equation one. बस, तो टू से पहले हम इसको मल्टीप्लाई कर दें, सॉरी टेन से, तो ये कितना हो जाएगा, हंड्रेड I one, और टेन से जब करेंगे तो फिफ्टी आई टू, और टेन से करेंगे तो three hundred I G is equal to zero. अब इसको नीचे ले आए तो कितनी हो जाएगी, प्लस का हंड्रेड I one है वो, ठीक है, और आई टू है माइनस का सिक्सटी आई टू और फिफ्टीन आई जी है वहाँ पर जीरो। अब इसको सॉल्व करेंगे तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा। अब यहाँ क्या बचेगा, यहाँ बचेगा देखिए सिक्सटी में से फिफ्टी जाएंगे माइनस का टेन आई टू, और थ्री हंड्रेड में फिफ्टीन ऐड होगा तो कितना हो जाएगा, three one five I G is equal to zero. ठीक है, ये बात समझ में आ गई होगी। अब देखें ये आई टू और आई जी में ये हमारी इक्वेशन नंबर आ गई मान लीजिए फोर, और थ्री हमारे पास आई टू और आई जी में रखी हुई है, तो क्या करें, अगर थ्री वन फाइव का मल्टीप्लाई इसमें कर दे तो आई जी आई जी खत्म, हम आई टू खत्म कर दें, ठीक है, तो आई टू क्या कर दें, टेन से इसमें मल्टीप्लाई कर दें और इसमें थर्टीन का कर देंगे तो बात, बात बन जाएगी। तो इक्वेशन नंबर थ्री को हम टेन से मल्टीप्लाई कर दें, हम लिख नहीं रहे हैं यहाँ पर, टेन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो कितना हो जाएगा one three zero I two plus ten I G is equal to twenty. ठीक है, अब इसमें हम कितना मल्टीप्लाई कर दें, थर्टीन से कर दें, तो थर्टीन से जब हम करेंगे तो माइनस का इतना हो जाएगा और प्लस, तो थर्टीन का हमको मल्टीप्लाई करना है इस वाले में, आ, नहीं सॉरी इस वाले में, तो थ्री वन फाइव का जब थर्टीन में हम करेंगे तो आ जाएगा four zero nine five I G, और यहाँ पर ज़ीरो है तो कोई मतलब नहीं रहेगा तो ज़ीरो हो जाएगा। अब देखिए दोनों को ऐड करने से कैंसिल आउट हो रहे हैं। अब फोर जीरो नाइन फाइव में अगर हम टेन ऐड कर दें तो कितना बन जाएगा, फोर वन नाइन्टी, हाँ फोर वन ज़ीरो फाइव, ठीक है। I G is equal to twenty, तो आई जी की वैल्यू हमारी यहाँ क्या आ रही है, twenty upon four one zero five, ठीक है। तो अगर इसको सॉल्व करें तो आ जाएगा हमारा zero point zero zero four eight seven two. और इसको अगर हम डेसिमल का झंझट खत्म करें तो वन टू थ्री, तो हम लिख सकते हैं इसको four point eight into ten power minus three ampere, ठीक है। आई जी की वैल्यू अगर मिली में लिखना चाहते हैं तो माइनस थ्री को हम मिली में कर दें, नहीं four eight point eight milli ampere, ऐसे भी किया जा सकता है। तो उम्मीद है बच्चों समझ में आया होगा, कोई ऐसा टफ क्वेश्चन नहीं था, बस किरचॉफ का रूल और जंक्शन रूल लगाना था। उम्मीद है समझ में आया होगा। Good bye.